Hello students, e-classes by Manish sir. जी हाँ, यही चैनल है जिस पर आप लोग देख रहे हैं सामाजिक विज्ञान और उसके अंतर्गत इतिहास का अध्याय तीन कक्षा 9 के लिए। मैं मनीष शंकर तिवारी। हम लोग पढ़ रहे हैं नात्सीवाद और हिटलर का उदय। अभी तक हम लोगों ने देखा कि किस तरह से हिटलर ने पूरी योजनाबद्ध तरीके से पूरी जर्मनी को अपने कब्जे में ले लिया था। किस तरह से ना केवल भौतिक रूप से बल्कि वह लोगों के दिमाग पे कब्जा करने लगा था। किस तरह से शुरुआत में देखो उसने अपना सारा दोष पिछली सरकार पे थोप दिया। कैसा? वाइमर गणराज्य के ऊपर, जबकि वाइमर गणराज्य प्रथम विश्व युद्ध के लिए कहीं से उत्तरदायी नहीं था, लेकिन वर्साय की संधि से जो अपमानजनक शर्तें जर्मनी के ऊपर लादी गईं उसका सारा दोष जस्ट पिछली सरकार वाइमर गणराज्य पर लाद दिया और अपने आप को ये बताने लगा कि जर्मनी की सारी समस्याओं का समाधान अगर कोई है तो वह है नाजीवाद और हिटलर। इसके बाद जब उसका उदय होता है तो वो अपना एक विजन रखता है जर्मनी के लोगों के सामने कि देखिए हमारा बहुत अपमान हुआ है, अब हम शुद्ध जर्मन आर्य जो नार्डिक आर्य होते हैं वह नस्ल सारे विश्व में प्रसारित करना चाहते हैं, जर्मनी का कब्जा सारी दुनिया पे हो, इस तरह का जर्मनी में बनाना चाहता हूँ। जर्मन नागरिक जो कि गुस्से से भरे हुए थे वर्साय की संधि के बाद, उसकी हाँ में हाँ मिलाने लगते हैं। और जब वह सत्ता हासिल कर लेता है, जब वह जर्मनी का चांसलर बन जाता है, इसके बाद वह जर्मनी की लगभग हर हिस्से को प्रभावित करना चाहता है, चाहे वो बच्चे हों, युवा हों, बूढ़े हों, पुरुष हों, स्त्री हों, सभी के लिए उसके दिमाग में कोई ना कोई योजना होती है। तो आज हम पढ़ेंगे नात्सी जर्मनी में युवाओं की सोच। चलिए हम आरंभ करते हैं। नात्सी जर्मनी में युवाओं की स्थिति, क्या स्थिति थी, इसके बारे में आज हम इस अध्याय में पढ़ने जा रहे हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं e-classes by Manish sir से। जर्मनी के अंदर होता क्या है कि जो युवा होते हैं, जितने भी जर्मनी में युवा वर्ग के लोग थे, उन सारे लोगों के अंदर हिटलर को लेकर के जुनून की हद तक दीवानगी चढ़ी हुई थी। वो हिटलर के प्रति दीवाने थे। यदि हिटलर बोल दे खड़े हो जाओ तो खड़े हो जाना है, बैठ जाओ तो बैठ जाना है। और उन युवाओं का यह मानना था कि यदि शक्तिशाली नात्सी समाज की स्थापना करना है तो नात्सी विचारधारा की घुट्टी जो है वह बच्चों को बचपन से ही स्कूल में एडमिशन के साथ ही उनको पिलाना पड़ेगी। हिटलर के बारे में, नात्सी विचारधारा के बारे में उनको बचपन से ही समझाना पड़ेगा। और इसके लिए जब बच्चा स्कूल में हो तो स्कूल के भीतर, और जब स्कूल छोड़ दे तब युवावस्था की ओर जब वह आगे बढ़े तो बाहर, मतलब दोनों जगह बच्चों पर नियंत्रण जरूरी था। ये किसकी सोच थी? नात्सी विचारधारा में लिपटे हुए युवाओं की सोच थी जो हिटलर के प्रति दीवानगी की हद तक पागल हुए जा रहे थे। अब हम देखते हैं कि नात्सीवाद के दौरान आखिर स्कूलों में ऐसा क्या हो रहा था। तो आपको बता दूं कि तमाम स्कूल, मतलब जर्मनी में जितने भी स्कूल थे, सारे के सारे स्कूलों में, चाहे छोटे कस्बे का स्कूल हो, चाहे नगरों का स्कूल हो, चाहे शहरों का स्कूल हो, सब जगह सफाई और शुद्धिकरण की मुहिम चलाई गई। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा ये सफाया क्या है और शुद्धिकरण क्या है। झाड़ू लेके सफाई नहीं, नर्मदा जल या गंगा जल के साथ में शुद्धिकरण नहीं। उनका शुद्धिकरण ये था कि यह यहूद, चाहे यहूदी हो या राजनीतिक रूप से कोई भी अविश्वसनीय दिखने वाला यदि कोई टीचर है, स्कूलों में कोई ऐसा टीचर जो यहूदी जाति का है या नात्सी विचारधारा के विरोध वाला कोई है, तो उसको नौकरी से हटा दिया जाता और बाद में उसको मौत के घाट उतार दिया जाता। इस तरह की व्यवस्था स्कूलों के अंदर आरंभ हो गई थी। तो पहला क्या हुआ, एंटी nazism जो थे टीचर, उन लोगों को नौकरी से हटा दिया और इसके बाद उनको शूट आउट कर दिया गया। अब बात आती है अगले स्टेप की। तो स्कूलों में बोर्ड पर साफ-साफ लिख दिया जाता कि जर्मन बच्चे और यहूदी या अन्य बच्चे अलग-अलग बैठेंगे, एक साथ ये लोग ना तो बैठ सकते हैं, ना ये लोग एक साथ खेल कूद सकते हैं। और बल्कि बाद में तो ये किया कि जो अवांछित बच्चे यानी यहूदियों, जिप्सियों और विकलांग जो बच्चे थे उनको स्कूलों से बाहर कर दिया गया अंततः। और ये बोल दिया गया कि स्कूलों में अधिकार केवल और केवल जर्मन बच्चों का पढ़ने का है। और जर्मन भी कौन से? वे जर्मन बच्चे जो शुद्ध नस्ल के हों, जो खालिस नार्डिक आर्यन जाति के प्रजाति के हों। बाकी यहूदी, जिप्सी, पोलिश और जर्मनी के विकलांग बच्चों को स्कूल से निकाल दिया गया। और तो और 40 के दशक में ऐसे बच्चों को गैस चैम्बरों में ले जाकर झोंक दिया गया और उनके प्राण ले लिए गए। तो इस तरह से स्कूल से ही नाजीवादियों ने अपने रंग दिखाना शुरू कर दिया। अब जो जर्मन बच्चे स्कूलों में पढ़ रहे थे उनको किस तरह की शिक्षा दी जा रही थी? भाई बाकी बच्चों को तो स्कूल से हटा दिया उन्होंने, लेकिन अब ऐसे बच्चे जो स्कूल में रह गए थे उनका माइंड वॉश करना था। किस तरह से? उनको नात्सी शिक्षा प्रक्रिया से गुजरना पड़ता था। अब नात्सी शिक्षा प्रक्रिया में क्या था? उसमें यह था, यह जो एक प्रक्रिया थी यह एक विचारधारात्मक प्रशिक्षण की लंबी प्रक्रिया थी। ऐसा नहीं है कि ये एक या दो दिन की थी। जब बच्चा स्कूल में एडमिशन लेता उसी समय से उसको एक घुट्टी पिलाना शुरू कर देते, यहूदी खराब हैं, जिप्सी खराब हैं, आप शुद्ध जर्मन आर्य हो, आपको हिटलर की पूजा करना चाहिए। इस तरह की एक पूरी की पूरी उनके अंदर ये कहा जाए कि नफ़रत की जो भावना थी अन्य प्रजातियों के प्रति वो भर दी जाती थी। और इसके लिए बाकायदा स्कूल का पाठ्यक्रम, पाठ्यपुस्तकों को नए सिरे से लिखा गया और उन पाठ्यक्रमों में नस्लीय विचारधारा को समाहित किया गया। उसमें ये बताया गया कि जो नात्सियों का नस्ली विचार है वो सही है कि जो प्रजाति ताकतवर होगी वह सरवाइव करेगी, जो कमज़ोर होगी उसको जाना पड़ेगा और इसमें मानवीय हस्तक्षेप जरूरी है। हम उस सिद्धांत का जो डार्विन ने, जो स्पेंसर ने लगाया है, उसका ही पालन कर रहे हैं। इस तरह की चीज़ें नस्लीय विज्ञान के माध्यम से बताया जाने लगा विद्यालयों में। तो ये चीज़ आप लोगों की समझ में आ गई होगी कि अब विद्यालयों में से जो शुद्ध जर्मन आर्य के लोग नहीं थे, बच्चे नहीं थे, उनको हटा दिया और जो बचे थे उनको पूरी की पूरी नात्सी शिक्षा प्रक्रिया से गुजरने के लिए मजबूर किया जाता था। अब यहीं तक नहीं रुकते थे, वहाँ पर जो जर्मन टीचर होते थे उन जर्मन टीचर्स को ये हिदायत होती थी कि यदि कहीं से कोई यहूदी रह भी जाए और नहीं भी है तो भी यहूदियों की एब्सेंस में गणित की कक्षाओं में यहूदियों की एक खास छवि गढ़ी जाती, उनको एक तरह से पोंगा टाइप का बताया जाता कि गणित में ये लोग नालायक हैं, बेवकूफ़ हैं, इस तरह की चीज़ें उनको बताई जाती। और बच्चों को प्रेयर के दौरान या बीच-बीच में जो नैतिक शिक्षा दी जाती उस दौरान ये बताया जाता कि सारे बच्चों को जर्मनी का वफादार बनना है, आज्ञाकारी बनना है, आप सभी को हिटलर की पूजा करना है और यहूदियों से नफरत करना है। इस तरह की चीज़ें उनके मन में भर दी जाती थीं। अब जब ये चीज़ें उनके अंदर भर दी जाती, ये मानसिक रूप से उनके अंदर इंजेक्ट किया जाता, किसी भी तरह से उनके दिमाग में भरा जाता कि हिटलर ही देवता है, हिटलर जो कहता है वही सत्य है, हिटलर का विरोध कभी मत करो, बाकी जर्मनियों के जो अवांछित नस्लें हैं, जो यहूदी हैं, उनको देश में रहने का हक नहीं है, दुनिया में रहने का हक नहीं है। ये बच्चों में बचपन से भर दिया जाता था। हिटलर का तो यहाँ तक मानना था कि खेलकूद के जरिए बच्चों में हिंसा और आक्रामकता की भावना पैदा की जाए, ऐसे खेल खिलाए जाएं जिनसे बच्चों में हिंसा की भावना उत्पन्न हो, उनमें आक्रामकता उत्पन्न हो। और इसके लिए हिटलर मुक्केबाजी के विशेष प्रशिक्षणों का आयोजन करता। इसके पीछे उसका उद्देश्य ये होता कि जो बच्चा होगा वह फौलादी दिल वाला होगा, ताकतवर होगा, मर्दाना होगा और उसके अंदर हिंसा के लिए कोई झिझक नहीं होगी, जिसको कहें उसको तत्काल मार सकता है वो। इतनी पूरी तैयारी नाजियों ने और हिटलर ने करके रखी हुई थी। अब इसके बाद जब स्कूली पाठ्यक्रम हो जाता, मतलब ये तो हो गई स्कूल में बच्चों की स्थिति, जब बच्चे थोड़ी से युवा होते यानी चौदह साल की उम्र तक पहुंचते, तब क्या होता, चलिए हम इसको देखते हैं। जर्मन बच्चों को और युवाओं को, यहाँ पर देख रहे हैं कि जर्मन बच्चे और युवा जो पाठ्यक्रम में हिटलर के बारे में पढ़ रहे हैं और कुछ नहीं पढ़ रहे हैं, उनके अंदर राष्ट्रीय समाजवाद की भावना को जगाना था। अब ये भावना कैसे जगे, तो इस भावना को जगाने के लिए ये जिम्मेदारी नाजीवादियों ने एक युवा संगठन को सौंपी।
और ये युवा संगठन जर्मन बच्चों को और जर्मन युवाओं का ब्रेन वॉश करते, उनके अंदर ये भरते कि जर्मन राष्ट्रवाद आपका है, जर्मनी की भूमि आपकी है, बाकी सारे अवांछित हैं। 10 साल की उम्र के बच्चों को युंग फोंग में दाखिला दे दिया जाता। अब युंग फोंग क्या होता? युंग फोंग जो है 10 से 14 साल के बच्चों का एक संगठन था जो हिटलर का समर्थन करता था। ऐसे 10 से 14 साल तक के बच्चों को युंग फोक नामक संगठन में दाखिला दे दिया जाता। और जब ये बच्चे 14 वर्ष की उम्र पूर्ण कर लेते, मतलब 8वीं पास हो जाते हमारे देश के हिसाब से, अगर अपने आसपास के हिसाब से अपन कल्पना करें तो तुलना करें तो 14 साल की उम्र में हमारे यहाँ पे आप लोग जो है वो नाइन्थ का बच्चा 14 साल के बाद नौवीं में पहुँचता है, 8वीं पास हो जाता है। तो 14 साल की उम्र में बच्चे युवा संगठन हिटलर यूथ की सदस्यता लेने मजबूर कर दिए जाते। मतलब जैसे ही बच्चा 8वीं पास होता, कक्षा 9वीं में जाता, उसकी सदस्यता हिटलर यूथ में कर दी जाती। अब ये हिटलर यूथ क्या करता? हिटलर यूथ जो है एक प्लेटफॉर्म बन गया था। किस तरह का प्लेटफॉर्म? इस प्लेटफॉर्म पर बच्चों को जो युवा होते जा रहे थे, 14 वर्ष की उम्र पार करने के बाद जब वो आगे बढ़ रहे थे तो 4 साल तक इनको आक्रामकता, हिंसा, लोकतंत्र के बारे में खराब बातें बताई जाती कि लोकतंत्र खराब है, तानाशाही अच्छी है। यहूदियों से, समुदाय विशेष से, कम्युनिस्टों से, अन्य अवांछित लोगों से घृणा करने की शिक्षा दी जाती, उनको मारने के प्रशिक्षण दिए जाते। और इस तरह से जब ये 4 साल तक गहन विचारधारात्मक शारीरिक रूप से प्रशिक्षण ले चुके होते और 18 वर्ष की उम्र के हो जाते, तब इनको लेबर सर्विस में शामिल कर लिया जाता। अब ये बच्चे 4 साल तक, देखिए 10 वर्ष से 4 वर्ष तक हिटलर यूथ के मेंबर बन गए ये युंग फोक के। इसके बाद ये 14 साल से 18 साल तक लेबर सर्विस श्रम सेवा में आ गए। यहाँ पर जर्मनी में अलग-अलग जगहों पर खेतों में काम करते, कारखानों में काम करते, जहाँ पे भी उनकी सेवाओं की ज़रूरत होती वहाँ 18 वर्ष की उम्र आते ही उनको वहाँ पर काम में लगा दिया जाता। और जब 18 वर्ष की उम्र के बाद जब ये 2-3 साल वहाँ श्रम सेवा अच्छी तरह से कर लेते, शारीरिक संगठन उनका अच्छा बन जाता, तब उनको सेना में भेज दिया जाता और वे एक सैनिक के रूप में प्रशिक्षण वहाँ पर प्राप्त करते। और सेना का प्रशिक्षण हासिल करने के बाद फिर उनको किसी नात्सी संगठन की सदस्यता दिलाई जाती थी। तो इस तरह से पूरे योजनाबद्ध तरीके से आप लोगों ने देखा कि बच्चे जो स्कूल में थे वहाँ से लेकर के नाजी पार्टी ज्वाइन करने तक, मतलब स्कूल में एडमिशन का प्रमुख उद्देश्य क्या हो गया था कि बच्चों को नाजी पार्टी ज्वाइन करने के योग्य बना देना और उनके दिल और दिमाग पर पूरी तरह से कब्जा कर लेना। तो ये चीज़ें उन लोगों ने की। अब यहाँ पर क्या है, Nazi youth league. Nazi youth league जो है इसका गठन सन 1922 में होता है। 1922 में जब नात्सी यूथ लीग का गठन होता है, इसके बाद 4 साल और बीत जाते हैं, 1926 आता है, इसका नाम बदलकर कर दिया जाता है हिटलर यूथ।
इस हिटलर यूथ के बारे में जिसको मैंने आपको पहले बताया कि ये वो प्लेटफॉर्म था जहां पर बच्चों को हिंसात्मक प्रशिक्षण दिए जाते थे। 1933 आते आते इस संगठन में लगभग ढाई लाख बच्चे जुड़ चुके थे। मतलब 9 से 10 वर्ष के अंदर अंदर इस संगठन में ढाई लाख बच्चों ने सदस्यता ले ली थी। युवा आंदोलन को नात्सीवाद के तहत एकजुट करने के लिए बाकी सभी युवा संगठनों को भंग कर दिया गया। मतलब इसके अलावा हिटलर यूथ के अलावा जितने भी संगठन थे बच्चों के या युवाओं के, उनको सबको भंग कर दिया और बोला कि नहीं, अब सिर्फ एक ही संगठन होगा, उसका नाम होगा हिटलर यूथ, और सारे संगठन भंग करके हिटलर यूथ को ही आगे बढ़ाया गया। तो इस तरह से ये काम किया गया। तो इस तरह से आप लोगों ने देखा कि हिटलर पूरे योजनाबद्ध तरीके से जर्मनी में एक एक जगह पर छा जाना चाहता था अपनी विचारधारा के माध्यम से, और उसने इस तरह से प्रोपेगेंडा रचे हुए थे कि सारे युवा उसके मुरीद हो चुके थे, उसके दीवाने हो चुके थे। ये युवा बच्चों को प्रशिक्षित करते, इनके दिलो दिमाग पर भरते, स्कूल में टीचर उन बच्चों के दिमाग में भरते कि हिटलर ही तुम्हारा देवता है, नाजीवाद ही हमारी विचारधारा है। घर पहुंचते तो माँ बाप बोलते हिटलर हमारा देवता है। इस तरह से बच्चों के दिलो दिमाग पर पूरी तरह से नाजीवादियों ने कब्जा कर लिया और पूरा एक सिस्टमेटिक पाठ्यक्रम तैयार किया कि जब छः वर्ष की उम्र में बच्चा स्कूल में दाखिला लेगा, इसके बाद वह दस वर्ष का होगा। दस वर्ष के होने तक उस बाल मन में यहूदियों के लिए, जिप्सियों के लिए, अन्य लोगों के लिए नफरत भर दी जाएगी। दस वर्ष की उम्र होते ही वह युंग फोक युंग फोक का सदस्य बन जाएगा और उसके अंदर हिटलर को देवता मानने की भावना आ जाएगी। इसके बाद चौदह वर्ष का जैसे ही होता है वो, तो चौदह से अठारह वर्ष तक हिटलर यूथ का मेंबर रहेगा। हिटलर यूथ का मेंबर अठारह वर्ष तक रहेगा, वहाँ पर उसको हिंसात्मक प्रशिक्षण दिए गए। वह आक्रामक हो गया, नफरत करने वाला एक अंगारा बन गया वो जर्मनी का। और इसके बाद में क्या हुआ, इसके बाद 18 वर्ष का जैसे होता है उसको श्रम सेवा दे दी जाती है कि जाइए आप जर्मनियों की सेवा कीजिए। इसके बाद जब वो शारीरिक सौष्ठव प्राप्त करके आए तो सेना में भेज दिया और सेना में से अच्छे लड़ाका बनकर जब वो तैयार हुआ तो नाजी पार्टी की सदस्यता दिलवा दी। इस तरह से युवाओं को जर्मनी में हिटलर ने अपने कब्जे में ले लिया। इसके बाद ये तो युवाओं की बात हो गई, पुरुष जो थे वो पहले ही हिटलर के कब्जे में आ गए थे। अब जर्मनी की माताओं के प्रति, महिलाओं के प्रति हिटलर और नाजियों की क्या सोच थी, चलिए हम उसे समझते हैं। मातृत्व की नात्सी सोच, मतलब मातृत्व यानी माओं के लिए नाजीवादी क्या सोचते थे। नात्सी जो जर्मनी था, मतलब जर्मनी में नाजीवादी पार्टी थी, हिटलर उनका प्रधानमंत्री था और उसके प्रधानमंत्रित्व काल में उसके चांसलर होते हुए नात्सी जर्मनी में प्रत्येक बच्चे को बहुत अच्छे से ये समझाया जाता कि औरतें बुनियादी तौर पर मर्दों से भिन्न होती हैं। औरत का मर्द से बराबरी का कोई मुकाबला नहीं हो सकता। मतलब औरत के लिए यदि मर्द के समान अधिकारों की कोई बात करता है तो वह गलत है। औरत और मर्द की बराबरी की अगर कोई बात की जाती है तो यह समाज को नष्ट कर देगा। इसी आधार पर लड़कों को मर्दाना और पत्थर दिल होना, आक्रामक होना सिखाया जाता था, लड़कों को सख्त बनाया जाता था। आप लोगों को याद आ, आ रहा होगा रूस की क्रांति, आपको याद आ रहा होगा फ्रांसीसी क्रांति। मतलब महिलाओं को रूस में भी समानता का हक नहीं मिला था, महिलाओं को फ्रांस में भी समानता का अधिकार नहीं मिला था और जर्मनी में भी यही हाल है। मतलब यूरोप के वे देश जो आज विकसित देशों की श्रेणी में हैं, वहाँ पर पुरुषों और महिलाओं के बीच में बहुत गहरी खाई थी, बराबरी का कोई दर्जा वहाँ पर नहीं था और यदि कोई बराबरी की मांग करे तो उसको सजा दी जाती थी। तो ये तो लड़कों को बोला जाता था कि आप किसी भी तरह से महिलाओं को पुरुषों के बराबर लाने की बात नहीं करेंगे। अब उधर लड़कियों के दिमाग में क्या भर रहे थे? उधर लड़कियों के दिमाग में ये भरा जाता कि आपका फर्ज एक अच्छी माँ बनना है और आपको शुद्ध आर्य रक्त वाले बच्चों को जन्म देना है, उनका पालन पोषण करना है और साथ ही आपको अपने नस्ल की शुद्धता बनाए रखना है, घरेलू जिम्मेदारियां संभालना है, बच्चों को नात्सी मूल्य और मान्यताओं की शिक्षा देना है। अर्थात आर्य संस्कृति और नस्ल की ध्वजवाहक यदि कोई है तो वह जर्मन महिला ही है, यह बात बताई गई। और इसके लिए हिटलर बाकायदा 1933 में ऐलान करता है। क्या ऐलान करता है? मेरे राज्य की सबसे महत्वपूर्ण नागरिक माँ है। युवाओं के प्रति हिटलर के सोच को आप लोगों ने देख लिया कि किस तरह से हिटलर अपनी विचारधारा को युवाओं के अंदर रोप देना चाहता था ताकि वे बच्चे, वे युवा पूरे तरीके से हिटलर के कब्जे में हो जाएं मानसिक रूप से। अब जब हिटलर बात करता है कि मेरे राज्य की सबसे महत्वपूर्ण नागरिक माँ है, तो इसका मतलब है कि माँओं पर गहरा संकट है। कैसे? क्योंकि वह सभी माँओं को एक समान नहीं बोलता है। उसकी नज़रों में अलग-अलग माँओं में अलग-अलग भावनाएं दिखाई देती हैं। चलिए हम देखते हैं कि नात्सी जर्मनी में मातृत्व के प्रति क्या सोच थी। चलिए, हिटलर ने ये कह तो दिया कि मेरे राज्य की, मेरे जर्मनी की सबसे महत्वपूर्ण नागरिक माँ है, लेकिन जर्मनी में सारी माताओं के साथ एक जैसा व्यवहार नहीं किया जाता था, उनमें भी बहुत ज़्यादा फ़र्क किया जाता था। ये फ़र्क क्या होता था? फ़र्क ये होता था कि जो औरतें नस्ली तौर पर अवांछित बच्चों को जन्म देती उनको दंडित किया जाता था। अवांछित बच्चे मतलब यदि किसी औरत ने यहूदी बच्चे को जन्म दे दिया या विकलांग बच्चे को जन्म दे दिया या नॉर्डिक आर्यन जर्मन्स के जो मापदंड थे, जो डीएनए था, उससे हटकर अगर बच्चा जन्म लेता है तो ऐसी माओ को दंडित किया जाता। जबकि नस्ली तौर पर वांछित मतलब जैसी इच्छा है, डिजायरेबल संतान को जो माँ जन्म देती, उन माताओं को इनाम दिया जाता।
ऐसी माताओं को विशेष सुविधाएं दी जाती, हॉस्पिटल्स हों चाहे दुकान हो, हर जगह उनको छूट मिलती थी। थिएटर में, रेलगाड़ियों में उनको सस्ते टिकट दिए जाते थे। तो इस तरह से जर्मनी अलग-अलग बच्चे जन्म देने के आधार पर उनमें भेदभाव करता था। और ये बात केवल भेदभाव तक सीमित हो ऐसा नहीं था, उन्हें दंडित भी किया जाता। लेकिन जहां एक ओर अवांछित बच्चों को जन्म देने पर औरतों को दंडित किया जा रहा था, वहीं पर उनके अच्छे जन्म पर, मतलब हिटलर ऐसी माओं को जो बहुत सारे बच्चों को जन्म देती थी, उनके लिए तमगा मतलब मेडल का इंतजाम किया था। और ये मेडल इस तरह थे जैसे किसी सिपाही को दिए जाते हैं। देखिए आप लोग भी इसको समझिए कि ये मान लो पोडियम है, तो उसमें यदि किसी माँ ने या किसी औरत ने चार बच्चों को जन्म दिया, चार बच्चों को जन्म देने वाली औरत को कांस्य पदक से सम्मानित किया जाता, जबकि छह बच्चों को जन्म देने वाली माँ को रजत पदक दिया जाता और आठ या उससे अधिक बच्चों को कोई माँ जन्म देती है तो उसको स्वर्ण पदक से सम्मानित किया जाता था। तो इस तरह से हिटलर ने हिटलर ने और उसकी नाजीवादी सोच ने माताओं के अंदर इतना विभेद पैदा कर दिया कि अच्छी नस्ल पैदा होगी तो इनाम दिया जाएगा, और अगर अच्छी नस्ल के बच्चे पैदा नहीं हुए तो निर्धारित आचार संहिता का उल्लंघन करने पर उन्हें कड़ा दंड दिया जाता। ऐसी औरतों को गंजा कर दिया जाता, उनके चेहरे पर कालिख पोत दी जाती, गले में तख्ती लटका दी जाती और पूरे शहर में घुमाया जाता। और तख्ती पे लिखा होता कि मैंने राष्ट्र के सम्मान को मलिन किया है, मैंने वांछित संतान को जन्म नहीं दिया है, इसलिए मुझे सज़ा दी जा रही है जिसे मैं स्वीकार करती हूँ। और इस आपराधिक कृत्य के लिए उसको न केवल जेल की सज़ा दी जाती, बल्कि उससे उसके तमाम नागरिक अधिकार छीन लिए जाते थे, उसको उसके परिवार से, उसके पति से भी दूर कर दिया जाता था। तो इस तरह से आप लोगों ने समाज के तबके के अंदर दो लोगों के प्रति, तीन लोगों के प्रति आपने हिटलर की सोच को देखा। बच्चों के प्रति हिटलर किस तरह से अपनी योजना बना रहा था, फिर युवाओं को लेकर और माओ अर्थात औरतों को लेकर के उसने इन सारी चीज़ों के लिए प्रचार प्रसार की एक कला डेवलप की हुई थी। चलिए हम उसको भी समझ लेते हैं। प्रचार की कला। अब जब हिटलर ने सारी जर्मनी पर कब्जा कर लिया, मानसिक रूप से, भौतिक रूप से अपना प्रोपेगेंडा चला लिया, अब उसके पास में अपने जो विचारधारा थी उसको प्रचार करने के लिए, उसको प्रसारित करने के लिए मीडिया की ज़रूरत थी। तो वह प्रचार की कला का किस तरह से इस्तेमाल करता है, चलिए हम इसको देखते हैं। नात्सी शासन ने भाषा और मीडिया का बड़ी होशियारी से इस्तेमाल किया।
और इसका ज़बरदस्त फ़ायदा उठाया। मतलब मीडिया का फ़ायदा नाजियों ने कितने शानदार तरीके से उठाया, इस बात को आप देखिए कि वे लोग ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करते थे कि जो भ्रामक भी होते और दिल दहला देते थे। कैसे? जैसे नात्सियों ने कभी लिखित में या अपने डॉक्यूमेंट्स में, जो लीगल डॉक्यूमेंट्स होते हैं, उनमें कभी भी हत्या, मौत ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया ही नहीं। कोई ये नहीं कह सकता कि इन्होंने किसी हत्या की योजना बनाई है, किसी को मृत्यु दंड देने की योजना बनाई है। इसके बदले में वो क्या करते, वे इन शब्दों की जगह पर एक नया कोडवर्ड बनाते। हिटलर का कहना था, नाजीवादियों का कहना था कि अलग-अलग लोगों की अगर हमें हत्या करना है तो इसके लिए अलग-अलग कोडवर्ड होंगे और इन कोडवर्डों को आप याद कर लीजिए। जैसे यहूदियों को यदि मारना है तो उनकी सामूहिक हत्या की जाएगी, लेकिन उसको सामूहिक हत्या नहीं कहा जाएगा, उसको कहा जाएगा विशेष व्यवहार या अंतिम समाधान। मतलब यहूदियों को विशेष व्यवहार के लिए ले जाएं, यहूदियों का अंतिम समाधान कर दें, ये होता था सामूहिक हत्या करने का मतलब। जबकि जर्मन नस्ल के जो विकलांग बच्चे पैदा होते थे उनको यूथनेजिया अर्थात दया मृत्यु कहा जाता था। और एक और नया शब्द आप लोगों के सामने आ रहा है, संक्रमण मुक्ति क्षेत्र, जो गैस चैम्बर को कहा जाता था। कैसे? इवैक्यूएशन मतलब खाली कराना। इसका आशय था कि लोगों को गैस चैम्बरों में ले जाना, लेकिन गैस चैम्बरों को गैस चैम्बर नहीं कहा जाता था, उनको कहा जाता था संक्रमण मुक्ति क्षेत्र। और ये संक्रमण मुक्ति क्षेत्र स्नान घर की तरह, बाथरूम की तरह दिखाई देते थे, वॉशरूम की, रिफ्रेश रूम की तरह दिखाई देते थे और उनमें नकली फव्वारे भी लगे होते थे ताकि दूर से कोई देखे तो उसको लगे कि ये स्नान घर है। इस तरह से इन लोगों ने न केवल कोडवर्ड बल्कि गैस चैम्बरों का नाम भी बदलकर और उनका आर्किटेक्ट भी बहुत अलग डिजाइन किया हुआ था। शासन के लिए समर्थन हासिल करने और नात्सी विश्व दृष्टिकोण को फैलाने के लिए इन लोगों ने मीडिया का बड़ा ही सोच समझकर इस्तेमाल किया। मीडिया में पूरे टाइम ये दिखाया जाता, ईस्ट हो या वेस्ट, हिटलर ही बेस्ट। इस तरह के विचारों को फैलाया जाता, तस्वीरों को, फिल्मों को, रेडियो में लगातार हिटलर की बातें सुनाई जाती, हिटलर की ही बातें विज्ञापन आते, फिल्मों में देखो तो हिटलर की बातें आती, आकर्षक नारे, इश्तहार, इनका खूब सहारा लिया जाता। और पोस्टरों में जर्मनी के जो दुश्मन थे उनकी रटी रटाई छवियां दिखाई जाती, उनका मजाक उड़ाया जाता, उनको अपमानित किया जाता, उन दुश्मनों को शैतान के रूप में प्रस्तुत किया जाता और जर्मनी की सारी समस्याओं का जड़ जो है वह उन्हीं दुश्मनों को बताया जाता। इस तरह से ये सारी चीज़ें मीडिया को मैनेज करते हुए इन लोगों ने की थी। समाजवादी और उदारवादी, मतलब जो इसके पहले वाइमर गणराज्य के जो सरकार चलाने वाले लोग थे उनको कमज़ोर और पथभ्रष्ट तत्वों के रूप में प्रदर्शित कर दिया, पूरे देश में उनको बदनाम कर दिया कि ये भ्रष्टाचार में युक्त हैं, ये कमज़ोर हैं, इन्होंने देश की छवि को ख़राब किया है, और तो और इनको विदेशी एजेंट तक कहकर बदनाम किया जाता था।
उधर यहूदियों के प्रति नफरत फैलाने पर पूरा जोर दिया जाता। एक फिल्म आई थी द एटर्नल ज्यू, और इस फिल्म के माध्यम से यहूदियों को बदनाम करने की कोई कसर नहीं छोड़ी गई। परंपरा प्रिय यहूदियों को खास तरह की छवियों में पेश किया जाता। अखबारों में कार्टून बनाए जाते और उन कार्टूनों में बताया जाता कि लंबी लंबी दाढ़ी और चोगा पहने हुए जो ज-, लोग दिखाई दें, जो लोग हैं वे यहूदी हैं। जबकि वास्तविकता यह थी कि चाहे जर्मनी हो या जर्मन यहूदी हों, अगर ये एक साथ खड़े हो जाएं तो इनके बीच में फ़र्क करना संभव नहीं था कि दोनों समुदाय अलग-अलग हैं। दोनों समुदाय एक दूसरे से इतने ज़्यादा घुले मिले थे कि वेशभूषा, आचार विचार, आचार व्यवहार से इनके बीच में फ़र्क करना संभव था ही नहीं। लेकिन फिर भी अखबारों में, मीडिया में उन यहूदियों की छवि ऐसी गढ़ दी गई कि ये पोंगे हैं, लंबी दाढ़ी है, चोगा पहनते हैं, लालची हैं, ग्रीडी हैं, इस तरह की छवियां उनकी बना डाली गई। उन लोगों को केचुआ कहा जाता, चूहा कहा जाता, कीड़ा जैसे शब्दों से संबोधित किया जाता। उनकी चाल और ढाल की तुलना छछूंदरी जीवों से करने लगे कि ये कुतरने वाले जीव हैं। नात्सीवाद ने लोगों के दिलो दिमाग पर इतना गहरा असर डाला और उनकी भावनाओं को इतना भड़का दिया और यहूदियों के प्रति गुस्सा इतना पैदा कर दिया कि उनको हिटलर में कोई कमी नज़र नहीं आती। जितनी भी कमियां नज़र आती यहूदियों में आती, जो कमी नज़र आती वाइमर गणराज्य के समर्थकों में नज़र आती, हिटलर उनको भगवान नज़र आता। और इस अभियान से नात्सीवाद का सामाजिक आधार पैदा हो गया। नात्सियों ने आबादी के सभी हिस्से, बच्चे, युवा, महिला, पुरुष, पिता, माता, बुजुर्ग, यहूदी, जिप्सी, सबको अलग-अलग तरीके से आकर्षित करने के प्रयास किए और सबको अलग-अलग तरीके से हटाने के प्रयास किए। पूरे समाज को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए इन लोगों को इस बात का एहसास कराया कि जर्मनी में जितनी भी प्रॉब्लम है, जिस तरह की भी समस्या है, उन सारी समस्याओं का समाधान, उन सारी समस्याओं को एक सफाया कर सकता है तो केवल और केवल हिटलर। एकमात्र सॉल्यूशन है तो वो केवल और केवल हिटलर, इसके अलावा और कोई नहीं। ये दो चित्र आपके सामने दिखाई दे रहे हैं, जिसमें एक पोस्टर में एक किसान को नाजीवादी अपनी ओर आकर्षित कर रहे हैं, इस और दूसरे पोस्टर में हिटलर को बताया जा रहा है कि वह एक मोर्चे का सिपाही है, अग्रिम मोर्चे का युद्धरत सिपाही है। इन दोनों पोस्टर्स को आप गौर से ध्यान से देख लीजिए। यह क्रियाकलाप का एक हिस्सा है। जब हम क्वेश्चन आंसर हल करेंगे तब इन दोनों पोस्टर्स के बारे में आपसे बात करेंगे। तो इस प्रकार आप लोगों ने देखा कि हिटलर और नाजीवादी सोच ने समाज के हर तबके को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए फुल प्रूफ प्लान बना लिया था। किस तरह से उनकी ये योजना रहती थी कि अपनी तरफ कोई ध्यान न दे, हमारी कमियों पर, हमारी गलतियों पर किसी के नज़र न जाए। उसके पहले हम ये बोल दें, इस यहूदी से नफरत करो, इस जिप्सी से नफरत करो, ये जो हमारे राजनीतिक विरोधी हैं इन्होंने देश का कबाड़ा किया है, इनको मिटा डालो, इनके प्रति नफरत करो, इनको विदेशी एजेंट कहो। इस तरह की प्रचार प्रसार किया जाता।
माताओं माताओं में फ़र्क किया जाता। वही जर्मन महिला यदि अच्छे बच्चों को जन्म देती, स्वस्थ बच्चे को जन्म देती तो उसे तमगे मेडल दिए जाते, और यदि बीमार बच्चे को जन्म दे दे तो उसको दंडित किया जाता था। ऐसा था हिटलर का माताओं के प्रति सोच। युवाओं के प्रति भी यही हाल थे कि यदि युवा नाजी पार्टी के सदस्य बन गए तो, तो ठीक है, और अगर नहीं बने तो विदेशी एजेंट तो हैं ही। इस तरह से आप लोगों ने इस पाठ में बहुत अच्छे से ये चीज़ समझ ली होगी कि हिटलर ने किस तरह से पूरा प्रोपेगेंडा रचा, समाज के हर तबके को प्रभावित किया और नात्सी जर्मनी में युवाओं के प्रति, माओं के प्रति अलग सोच बना ली और इस सारी चीज़ को उसने अंजाम दिया अपने प्रचार प्रसार की कला से, सारे संस्थानों पर अपने कब्जा करके। और लोग डर, दहशत और भय के कारण हिटलर की हाँ में हाँ मिलाते, और जो हाँ में हाँ नहीं भी मिलाते वे चुपचाप सब कुछ देखने, सुनने और सहने को मजबूर थे। क्यों मजबूर थे, क्या चीज़ थी, ये सारी चीज़ों को हम अगले वीडियो में देखेंगे और समझेंगे। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। जय हिंद।